हमने नए साल को बहुत उत्साह के साथ मनाया है, लेकिन दुनिया में कुछ देश ऐसे भी हैं जहां नया साल मनाने की परंपरा कुछ अलग है, जो सुनने में बेहद अजीब है। इन परंपरा को जानकर आपको हंसी भी आएगी और हैरानी भी होगी। तो चलिए आज हम आपको बताते हैं उन देशों के बारे में जहां नए साल को बेहद अलग तरीके से मनाने की परंपरा है। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आपने नए साल का जश्न कैसे मनाया? दोस्तों के साथ पार्टी करके, फैमिली आउटिंग करके या फिर बच्चों के साथ मस्ती करके? ये सभी विचार आपके लिए अच्छे हो सकते हैं, लेकिन बाकी दुनिया के लिए नहीं। दुनिया में कुछ देश ऐसे भी हैं जहां न्यू ईयर मनाने के तरीके और परंपराएं थोड़ी अजीब हैं। कहीं पुरानी चीजों को घर से बाहर फेंक कर नए साल का जश्न मनाया जाता है, तो कहीं समंदर की लहरों के बीच। तो आइए आज हम आपको दुनिया की कुछ ऐसी अजीबोगरीब और घटिया परंपराओं से रूबरू कराते हैं जिनके बारे में जानकर आप भी हैरान रह जाएंगे। नंबर वन, समुद्र के किनारे पार्टी करना, थाईलैंड। थाईलैंड में नए साल का जश्न होली की तरह ही मनाया जाता है। थाईलैंड में लोग समुद्र के किनारे पार्टी करके नए साल का जश्न मनाते हैं। इतना ही नहीं, यहाँ के लोग एक दूसरे पर पानी फेंक कर भी नए साल का जश्न मनाते हैं। नए साल के मौके पर थाईलैंड की सड़कों पर लोग बाल्टी में पानी भरकर घूमते नजर भी आते हैं। थाईलैंड की यह परंपरा हमें होली की याद दिलाती है। Number two, out with the gold, Italy. Italy में एक कहावत बहुत प्रचलित है, आउट विद the gold. इसका मतलब है कि बाहर फेंकने से अच्छा और कुछ नहीं। यह कहावत इटली के लोगों ने खास तौर पर नए साल के लिए बनाई है। इस आधार पर यह मान्यता है कि नए साल की शाम को घर की खिड़की से कोई भी पुराना सामान फेंका जाए, फिर चाहे वो टोस्टर, पेन, टी वी कुछ भी हो सकता है। ऐसा करने के पीछे की मान्यता है कि नए साल की शुरुआत में नई चीजों के लिए जगह बने। नंबर थ्री, पटाखे जलाकर नए साल का जश्न मनाना, चीन। जहां लोग नए साल पर पार्टी करते हैं और दोस्तों से मिलते हैं, लेकिन चीन में नए साल का जश्न बिल्कुल अलग तरीके से मनाया जाता है। आपको बता दें कि नए साल के मौके पर लोग लाल लिफाफे में पैसे रखते हैं और उस लिफाफे को अपने से छोटों को देते हैं। इसी के साथ नए साल की रात पटाखे जलाए जाते हैं। इसके पीछे चीनी लोगों की मान्यता है कि पटाखे जलाने और उसके शोर से बुरी शक्तियां दूर हो जाती हैं। नंबर फोर, कागज पर विश लिखकर उसे जलाना, रूस। रूस में नए साल का जश्न मनाने का तरीका बहुत ही अजीब है, जहां लोग नए साल पर ड्रिंक्स पीते हैं, एक दूसरे को संदेश भेजते हैं या फिर एक दूसरे को कार्ड भी देते हैं। लेकिन रूस में लोग इन चीजों को बिल्कुल अलग तरीके से करते हैं। यहां नए साल में लोग अपनी एक इच्छा को कागज पर लिखते हैं और फिर उस कागज को जला देते हैं। इसके साथ ही घड़ी में बारह बजने से पहले अपने शैंपेन के गिलास से एक बूंद जमीन पर गिराकर उसे पीना रहता है। नंबर फाइव, नए साल पर एक सौ आठ बार घंटियां बजाना, जापान। जापानी लोगों की सभ्यता और संस्कृति बिल्कुल ही अलग है। वह लोग हर त्योहार को अलग अलग तरीके से मनाते हैं। जापान में नए साल को ओमिसाका के नाम से जाना जाता है। आपको बता दें कि वहां के बौद्ध मठों में नए साल के मौके पर घंटियां बजाई जाती हैं, वह भी ठीक एक सौ आठ बार। एक सौ आठ को लेकर वहां के लोगों की कुछ ऐसी मान्यता है कि यह अंक इंसानों का होता है और इस तरह से करने से नकारात्मक भावनाएं दूर हो जाती हैं।
नंबर सिक्स, पड़ोसियों के दरवाजे पर टूटे बर्तन फेंकना। डेनमार्क। डेनमार्क में नया साल मनाने की परंपरा बेहद अजीब है। आपको बता दें कि यहाँ के लोग नए साल का जश्न मनाने के लिए अपने पड़ोसियों के घर के बाहर जाकर बर्तन तोड़ते हैं। जी हाँ, आपने सही सुना, वही क्रॉकरी जिसके टूटने पर बहुत दुख होता है क्योंकि आपका पूरा सेट खराब हो जाता है। बचपन में अगर गलती से भी आपके हाथ से प्याला टूट जाता था तो आपको कितनी मार पड़ती थी, ये तो आपको याद ही होगा। लेकिन डेनमार्क में लोग नए साल पर अपने घर के पुराने और बेकार बर्तनों को अपने पड़ोसी के दरवाजे पर जाकर तोड़ देते हैं। वहीं सुबह जिसके घर के बाहर सबसे ज्यादा बर्तन टूटे होते हैं वो उतना ही ज्यादा सबके बीच लोकप्रिय होता है। नंबर सेवन, अलमारी में बारह तरह के पसंदीदा भोजन रखना। एस्टोनिया। नए साल में एस्टोनिया के लोग जो करते हैं वो आपको जरूर हैरान कर देगा। आपने लोगों को लकड़ी की अलमारी में किराने का सामान रखते हुए देखा होगा। वहीं एस्टोनिया में नए साल के दिन अलमारी के अंदर खाने के साथ नौ या बारह व्यंजन रखे जाते हैं। ऐसा करने के पीछे लोगों की मान्यता है कि आप अलमारी में जितने अधिक व्यंजन रखेंगे आपका नया साल उतना ही आपके लिए सौभाग्य लेकर आएगा। लोगों का मानना है कि इकतीस दिसंबर की रात उनके पूर्वजों की आत्माएं उनके घर खाना खाने आती हैं। यह खाना उन्हीं के लिए अलमारी में रखा जाता है। ऐसे में वहाँ के लोग अपने पूर्वजों की पसंद का खाना बनाकर अलमारी में रखते हैं। नंबर एट, लाल रंग का अंडरवियर खरीदना। स्पेन। स्पेन की ये मान्यता आपको हैरान कर देगी। स्पेन में नए साल पर लाल रंग के अंडरवियर का जोड़ा खरीदने की मान्यता है। यहाँ के लोगों का मानना है कि ऐसा करने से नए साल में सौभाग्य का आगमन होता है। कुल मिलाकर लाल रंग यहाँ के लोगों के लिए सौभाग्य का सूचक है। स्पेन में एक और मान्यता है कि स्पेन में रहने वाले लोग रात के बारह बजने से बारह सेकंड पहले ही नए साल का जश्न मनाना शुरू कर देते हैं। बारह सेकंड पहले वो हर एक सेकंड में एक एक अंगूर निगलते हैं। ऐसा करने के पीछे की मान्यता यह है कि अगर घड़ी के टिक-टिक के साथ रात बारह बजे तक उन सभी अंगूरों को निगल लिया जाए तो नया साल उनके लिए सौभाग्य लेकर आएगा। नंबर नाइन, समुद्र की सात लहरों का महत्व। ब्राजील। ब्राजील में नए साल का जश्न दो तरह से मनाया जाता है। पहली तो यह कि यहाँ के लोग सफेद कपड़े पहनकर आधी रात को समुद्र में उतरते हैं। उन्हें सागर की सात लहरों से गुजरकर वापस आना होता है। ऐसा करने के पीछे इन लोगों की मान्यता समुद्र के देव यमंजा को प्रसन्न करने के लिए है। ऐसा कहा जाता है कि समुद्र की सात लहरें वर्ष के सात महान वरदानों का प्रतिनिधित्व करती हैं। सात लहरों को छूने से सात दुआएं भी पूरी होती हैं और पूरा साल सुख समृद्धि बनी रहती है। वहीं कुछ लोग फूल, गहने और अन्य तरह के उपहार लेकर नाव पर बैठते हैं। नाव से ये लोग रात के ठीक बारह बजे समुद्र के बीच पहुंच जाते हैं। इन लोगों का मानना है कि अगर ये लोग लहरों के सहारे वापस किनारे पर पहुंच जाते हैं तो भगवान इन्हें पूरे साल के लिए सौभाग्य प्रदान करेंगे। वहीं दूसरी ओर इन्हें सौभाग्य नहीं मिल पाता तो लहरें इन्हें दोबारा किनारे पर नहीं आने देती हैं। नंबर टेन, गोल आकार की चीजों से आता है सौभाग्य। फिलीपींस।
फिलीपींस में गोल आकार की चीजों को लोग सौभाग्य का प्रतीक मानते हैं। यहाँ के लोग न्यू ईयर पर बारह फलों को इकट्ठा करते हैं। हर फल हर एक महीने का सूचक माना जाता है। इन बारह फलों को टेबल पर सजा दिया जाता है। ये बारह फल इनके जीवन में बारह महीने की सुख समृद्धि लेकर आता है। इन गोल आकार के फलों को सजाने के साथ ही लोगों के बीच यहाँ गोल आकार की ज्वेलरी पहनने का भी रिवाज है। ऐसे में ये गोल आकार की पोलकी वाली ज्वेलरी भी पहनते हैं। तो दोस्तों ये थी नया साल मनाने की कुछ अजीब परंपराएं। ये अजीबोगरीब परंपराएं आपको कैसी लगी नीचे कमेंट करके हमें जरूर बताना और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।